हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे, आपकी पढ़ाई भी सुचारू रूप से चल रही है। प्यारे बच्चों, आज इस सेशन में हम हमारी Vitan Bhag 2 पुस्तक का Chapter नंबर 1, जिसका नाम है सिल्वर वेडिंग, और सिल्वर वेडिंग नामक एक लंबी कहानी है जिसके लेखक का नाम है मनोहर श्याम जोशी जी हैं। अब मैंने बहुत अच्छे से जीवन परिचय में पाठ का सारांश के रूप में हम लोगों ने पढ़ा था क्या कि ये ऐसे लेखक हैं जो दूरदर्शन के पहला धारावाहिक हम लोगों के लिए कथा और पटकथा दोनों लिखी थी। साथ में कई आपके लिए हिंदी साहित्य का अकादमी पुरस्कार भी 2005 में मिल चुका है। तो प्यारे बच्चों, सिल्वर वेडिंग क्यों लिखी गई है, जल्दी से आ जाइए। बहुत लंबी कहानी है लेकिन हम इसे कुछ ही समय में समाप्त कर लेंगे। जल्दी सेशन जुड़ जाइए, बहुत ही मनोरंजनपूर्ण सेशन होने वाला है क्योंकि कहानी है भी तो मनोरंजन से होगा, होगा ही। तो जल्दी से आ जाइए। यदि आपको रसानुभूति प्राप्त करनी, यदि आनंददायक जीवन जीना है इस कहानी के जरिए, तो जल्दी से जुड़ जाइए मेरे साथ में और मेरे लफ्जों के द्वारा आप लोग इस कहानी को पढ़ेंगे। तो आ जाइए जल्दी से। तो प्यारे बच्चों, मनोहर श्याम जोशी जी ने जो सिल्वर वेडिंग लिखी है, सिल्वर वेडिंग आपको पता ही चल गया होगा, यानी कि 25वीं शादी की सालगिरह बना रहे हैं हम लोग। किसकी? यशोधर बाबूजी की। बस यही कहानी का केंद्र बिंदु है यहाँ पर, ठीक है। मैं इसे कुछ समय में ही निपटा देता हूं, चिंता मत करना आप लोग। मैं एक बार समझा देता हूं आप लोगों को, पूरा मिलेगा आप लोगों को, पूरा पाठ लिखा हुआ है। लेकिन एक बात और ध्यान रखना, देखो यहाँ पे मैंने पीले कलर्स में यानी कि येलो कलर्स में मैंने, मैंने बोल्ड हाईलाइट किया है। देखो प्रत्येक, प्रत्येक जगह हाईलाइट किया है, कुछ प्रत्येक स्लाइड में हाईलाइट किया है मैंने, ठीक है। <coughs> इसका तात्पर्य क्या है? इसका तात्पर्य प्यारे बच्चों ये है कि जिस जिस जगह मैंने पीले कलर से यानी कि पीले रंग से रंगा है शब्दों को, उस लाइन को आपको पढ़ना है। बस पूरा पाठ का सार वही हो जाएगा। मूल पूरा दिया हुआ है मैंने, लेकिन पाठ का सार मैंने लिखा है, जो येलो कलर में लिखा वो लाइन आपको पढ़नी ही पढ़नी है। यहीं से आपका क्वेश्चन चाहे तो सब्जेक्टिव हो चाहे एमसीक्यू आपको पूरा हो जाएगा। चलो मैं चर्चा कर लेता हूं, मैं बता देता हूं। प्यारे बच्चों, ये जो लंबी कहानी है ये शुरुआत होती है ऑफिस से, जब यशोधर बाबूजी अपनी ऑफिस में बैठते हैं और अंतिम फाइल का लाल फीता बंद करके उसे जैसे ही दराज में रख देते हैं, तो अपनी जो शादी की सालगिरह पर जो सॉरी शादी, अब जब उसकी शादी हुई थी, कब हुई थी एक बार बता देता हूँ मैं, 6 फरवरी। कब हुई थी? 6 फरवरी 1947 में, यानी कि स्वतंत्रता के वर्ष यशोधर बाबूजी की क्या हुई थी, वाई डी पंत साहब जो हैं उनकी क्या हुई थी, शादी हुई थी। और इनकी शादी पर एक घड़ी मिली थी। क्या मिली थी? वॉच, जिसे हम लोग कहते हैं। तो जैसे ही अंतिम फाइल का लाल फीता बंद करके उसे रखते हैं रैक में, तो अपनी घड़ी की तरफ देखते हैं तो उसमें बज रहे होते हैं कितने? 5:30। कितने बज रहे होते हैं? 5:30। लेकिन सामने जो दीवार घड़ी है उस पर बज रहे होते हैं पांच बजकर पच्चीस मिनट। वो उसे गलत ठहरा देते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि मैं सुबह शाम रेडियो से मैं अपनी कलाई की घड़ी का मिलान करता हूं तो मेरी घड़ी क्या है, सही है। तो देखो क्वेश्चन यही बनते हैं, क्वेश्चन एमसीक्यू बनेगा कि बताइए वाईडी पंत की कलाई की घड़ी में कितने बज रहे थे और दीवारी घड़ी में उस समय कितना बज रहा था। यानी कि सुबह शाम वो अपनी कलाई घड़ी तो किससे मिलाते थे, रेडियो से, टीवी से, समाज, किससे मिलाते, तो रेडियो से मिलाते थे। ये आपको ध्यान में रखना है। अब क्या होता है, जैसे ही वो जाते हैं तो एक सीधे असिस्टेंट ग्रेड में आया हुआ है चड्डा, जो चौड़ी पतलून की पैंट पहनता है, वो कुछ ज़्यादा ही हरकत वाला लड़का था। जवान लड़के होते हैं जो तुम्हें पता है जवानी में हरकत तो करते ही हैं। अब इस कहानी में ना दो जुमले हो रहे, एक तो ध्यान रखना यशोधर बाबूजी, एक दो जुमले होते हैं, एक क्या जो हुआ होगा, एक तो कौन सा जो हुआ होगा, एक तो ये जुमला है, दूसरा है समहाउ इम्प्रॉपर, समहाउ इम्प्रॉपर। यह तो क्या है, एक हमेशा के लिए एक अनिर्णय की स्थिति बनी हुई रहती है वाईडी पंत जी के सामने, और इस अनिर्णय की स्थिति में किसी को किसी को भी कसूरवार नहीं ठहराते हैं वो, और यह वह चीज है जो ज्यों का त्यों इंसान ग्रहण कर लेता है। जो चड्डा है यह जैसे ही ऑफिस से वाईडी पंत निकलते हैं तो बाहर देखते हैं मात आते हैं, यानी कि उनके नीचे काम करने वाले, उनके कारण वो साढ़े पाँच बजे के बाद भी ठहरने के लिए मजबूरी होती है कि कब वो निकले कब हम जाएं। सीधी सी बात है, जब तक तो मैनेजर रहेगा ऑफिस में कार्य करता रहेगा तो नीचे वाले इंसान की हिम्मत नहीं होती वो निकल जाए। मैनेजर गया है तो फिर नीचे वाले भी साथ साथ में निकल लेते हैं पीछे पीछे से। तो वही बात है, जैसे चड्डा आया तो अब चड्डा जो आया पतली मोरी वो पैंट पहनता था तो वो उन्हें अच्छा नहीं लगता था वाईडी पंत को, यशोधर बाबूजी को, वो उसे संभव इम्प्रोपर लगता है, अनिर्णय की स्थिति लगती थी हमेशा। ठीक है, अब जैसे ही वो बाहर निकले तो चड्डा ने कहा कि बाबू साहब आपके चूने दाने का क्या हाल है। चूने दाने कहते हैं वो घड़ी को, कलाई की घड़ी को, बड़े बाबू बोलते हैं, यानी कि बड़े बाबू आपकी चूने दाने का क्या हाल है। ठीक है, अब उन्हें पता चलता है मेनन के द्वारा पता चलता है उन्हें, कैसे पता चलता है कि उनकी आज शादी की सालगिरह है। तो वो जब भी निकलते थे ना तो उनका एक सैंप था, एक तरीका था सभी इंसानों को बोलने का, कैसे कि पूरे दिन व्यक्ति काम करता है तो लास्ट में चलते समय वो हंसी मजाक कर लेते थे तो पूरे दिन की जो थकान थी ना वो उतर जाती थी। और यह प्रभाव उन्हें कहाँ से मिला, किशन दास जी से मिला है। अब किशन दास कौन था, एक कुंवारा व्यक्ति था जो जैसे ही जब ये दिल्ली आए थे पहली पहली बार यशोधर बाबूजी, तो बाद में बताऊंगा पूरी कहानी, तो ये पर ये भी सुन लीजिएगा। यशोधर पहली बार दिल्ली आए थे तो उस समय इनकी सरकारी नौकरी लगने वाली एक उम्र भी नहीं थी, तो उम्र नहीं थी तो वह उन्हें मैस में रख लेते हैं अपने, और रसोईदानी जो मैस बनता है खाना बनता है वहाँ रख लेते हैं, साथ में इन्हें पचास रुपये उधार भी दे देते हैं कि तुम अपने लिए कपड़े सिलवा लो और अपने घर पर भी भेज दो। और उनका जो भी तरीका हाव भाव था वह सब वाई डी पंत यानी यशोधर बाबू अपना लेते हैं। और फिर उसके बाद में क्या होता है, कुछ समय बाद में ही, कुछ सालों बाद में ही आ, जो किशनदास जी थे अपने ही नीचे कलर की नौकरी लगवा देते हैं, किसकी, वाई डी पंत की, उन्हीं के नीचे मार्गदर्शन में वो नौकरी करते हुए निकल जाते हैं। फिर एक बार क्या होता है, इनके संदा की मृत्यु हो जाती है और उनके मार्गदर्शन से ही वो प्रत्येक चीज़ को, वह हमेशा किशनदा की चीज़ को अपनाते थे, उनकी बातों को अपनाया करते थे। ये तो था छोटी सी एक बीच का जुमला। अब बात करें जैसे चड्डा बाहर, जैसे चड्डा बाबू बाबू साहब को बाहर आते हुए देखा, वाई डी पंत को बाहर आते हुए बोला कि तुम्हारे चुन्नी दाने क्या हाल है, तो उन्हें पता चलता है कि आज आ, शादी की सालगिरह है इनकी, वाई डी पंत की। तो उन्होंने सब हैप्पी एनिवर्सरी कहते हैं और चड्डा बोलता है कि बाबू साहब आज तो क्यों नहीं मिठाई सिटाई मिठाई उठाई हो जाए, आज क्यों नहीं पार्टी हो जाए। तो वो कहता है कि एनिवर्सरी मैं कोई मैं नहीं बनाता, ये सब विलायती काम है, मैं हम तो एक कहते हैं ना कि यानी कि हमारे यहाँ ऐसा कोई रिवाज नहीं है, कहने का तात्पर्य है। वो कहते हैं कोई बात नहीं है, आप लोग हमें पैसे दे दीजिए। तो वो अपने पर्स से दस रुपये निकाल के देते हैं। तो अपने जो ऑफिस बॉय उसको बुलाता है चड्डा और उसके हाथ में देता है, जिसका नाम रोशन लाल होता है लगभग, एक बार देख लीजिएगा आप भी, पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। हाँ, सर्विस बॉय, ठीक है, हाँ ए सर्विस, सॉरी, ये तो किशन दास जी के बारे में उन्होंने कहा है। तो ये चड्डा रहा, नालायक लड़का है, मैनन आया गया था, हिसाब लगाया, तब उन्होंने पता चला सीरियल वेडिंग है। तो उसके बाद वो चड्डा बुलाता है अपने उसको भगवान दास, सॉरी रोशन लाल नहीं था, भगवान दास था, ये ध्यान रखना। तो मेनन पूछता है किस मैनन हिसाब लगा लेता है कि जब इनकी शादी सिक्स फरवरी 1947 में हुई थी तो आज इनकी पच्चीसवीं शादी की सालगिरह है। तो जब चड्डा कहता पार्टी वार्टी हो जाए, तो वह भगवान दास को बुलाता है और उनके हाथ में दस रुपये देता है। फिर चड्डा बोलता है दस रुपये से क्या होगा, दो नोट और दीजिए दस दस के, तीस रुपये में तो फिर कुछ चाय पानी मीठा सूठा हो ही जाएगा। तो बीस रुपये और निकाल देते हैं। फिर कहते हैं कि आप पार्टी कीजिए, मैं निकलता हूँ क्योंकि मुझे इसमें इंटरेस्ट नहीं है। अब वो जैसे ही घर जाते हैं, जैसे वो घर जाते हैं तो शादी में उनके क्या होता है, तीन पुत्र एक पुत्री थी, ध्यान रखना, तीन तो पुत्र थे, पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन, एक पुत्री। और जो बड़ा बड़ा पुत्र था उसे विज्ञापन छापने वाली एक कंपनी में डेढ़ हजार रुपये यानी पंद्रह सौ रुपये की नौकरी पर उसे रख लिया जाता है, जो इसे संभव इम्प्रॉपर लगता है या यशोधर बाबू जी को कि इतना आ, पढ़ा हुआ लड़का भी नहीं, फिर उनको पंद्रह सौ रुपये मिल रहे हैं, ये तो एक बहुत ही बड़ी बात हो गई। हम तो रिटायरमेंट के समय में हमारे पंद्रह सौ रुपये नहीं और इसको पंद्रह सौ रुपये प्राप्त हो रहे हैं। छोटा बच्चा था, उसे सेकंड नंबर का बच्चा था, वो आईएएस की तैयारी कर रहा था। किसकी? आईएएस की तैयारी कर रहा था।
तीसरा बच्चा था उसे वो स्कॉलरशिप मिल करके वो कहाँ चला जा चुका था, अमेरिका जा चुका था। और चौथा जो पुत्री थी वह भी प्रत्येक जो भी शादी के लिए उसके लिए वर ढूंढते उन सभी को अस्वीकार कर देती और एक धौंस लगाती कि मैं भी अमेरिका चली जाऊंगी डॉक्टर की पढ़ाई करने के लिए। तो ध्यान रखना, वाईडी पंत के चार, तीन पुत्र एक पुत्री थी। पहले पुत्र की नौकरी विज्ञापन संस्था में लग जाती है, दूसरा पुत्र आईएएस की तैयारी कर रहा होता है, तीसरा को स्कॉलरशिप प्राप्त करके वह अमेरिका चला जा चुका है। तीस जो चौथी पुत्री है चार नंबर पे, वह भी प्रत्येक वर्ग को अस्वीकृत कर देती है और धौंस देती रहती है हमेशा कि मैं भी अमेरिका चले जाऊंगी डॉक्टर की पढ़ाई करने के लिए। अब वाईडी जो पंत हैं वो एक हिसाब से तो खुशी थे कि अपने बेटों की खुशी के लिए, तो वो कहता है ऐसी खुशी कौन सी जो अपने आप में प्रायपन उत्पन्न कर दे। वो इसलिए होता है कि जो वो ऑफिस से साइकिल जाते थे तो उनके पुत्रों को लगता था कि ये सब गलत है, साइकिल से चपरासी जाते हैं, इनको स्कूटर ले लेना चाहिए। लेकिन वो स्कूटर लेना, स्कूटर उन्हें बहुत ही गलत लगता था, यानी कि असभ्य व्यक्तियों का एक तरीका मानता था वाईडी पंत, इसलिए वो स्कूटर नहीं लाए। और कार लाना उनकी औकात नहीं थी, यानी औकात मतलब वो खुद ही कहते हैं औकात नहीं थी, मतलब हैसियत नहीं थी, सॉरी हैसियत नहीं थी, इतना पैसा वो कमाते नहीं थे। जब 25 की शादी की सालगिरह, वैसे तो वो साढ़े पाँच बजे ऑफिस से छोड़ते, लेकिन साढ़े आठ बजे से पहले वो घर पर नहीं पहुंचते थे। लेकिन जैसे ही वो अपने आ, मकान के पास पहुंचे तो वो उन्होंने देखा कि ये मकान तो शायद मेरा ही है और इसमें आज इतनी रोशनी क्यों है, कैसे है भाई, उनको भी नहीं पता था। तो उन्हें क्या पता कि जो जैसे पंद्रह सौ रुपये मिलते हैं विज्ञापन कंपनी से नौकरी प्राप्त हुई बड़े बड़े पुत्र को, तो वो उनकी पच्चीस शादी की सालगिरह मना रहे हैं। उन्होंने देखा है तो मेरा ही मकान है, ये क्या हो रहा है। उन्होंने देखा तो जाकर के देखा तो पच्चीस शादी की सालगिरह मना रहे हैं। तो उनको वो अच्छा नहीं लगा और सभी को उन्होंने कहा कि पिताजी तुम रोजाना जल्दी आ जाते हो, आज लेट क्यों आए हो। और उसी दिन वो जब पंद्रह मिनट भगवान की पूजा करने में लगाते हैं, उस दिन पच्चीस मिनट भी लगाते हैं और फिर कहते हैं कि अपनी पत्नी के साथ केक काटिए। तो वो अपनी पत्नी के साथ केक काटना उन्हें अच्छा नहीं लगता है, लेकिन वो जैसे तैसे करके तो जब बच्ची ने यशोधर बाबू अपने पिता का हाथ खींचकर केक तो कटवा दिया, लेकिन वो कहते हैं कि केक उठाकर अपनी पत्नी के मुंह में खिलाए तो उन्हें अच्छा नहीं लगा और वो ऐसा कहकर कि मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं जाता हूँ, आप अपनी पार्टी कीजिए। ठीक है, तो अब <coughs> क्या होता है, वो सुन अच्छे कपड़े पहनकर नहीं आते हैं तो एक गाउन पहनकर आ जाते हैं, तो वो उनके पुत्रों को भी अच्छा नहीं लगता है। अब बात आती है इनकी पत्नी की। इनकी पत्नी पहले तो इनकी बात मानती थी, लेकिन अब वो नहीं मानती, वो अब वो भी अपने पुत्रों के हिसाब से ही वो चल रही है। यानी कि कहते हैं ना कि आ, बिना बाहों का ब्लाउज पहना, ऊंची सीढ़ी की चप्पल पहनना, ऐसे इस प्रकार से बहुत सारे शब्द आते हैं इसमें। तो कुछ शब्द भी बोलते हैं ये, आ, कैसे शब्द बोलते हैं, उनको चिढ़ाने के लिए बोलते हैं, कैसे कैसे होते हैं, बहुत अच्छा है, एक बार आप भी ध्यान रखना, पूछा भी जा सकता है आप लोगों से। बूढ़ी सियानी इस प्रकार देखो, ये रहा सानियल बुढ़िया चटाई का लहंगा या बूढ़ी मुँहे मुआ से लोग करे तमाशे, ये कहते थे जब वो उनकी पत्नी उन्हें सामने दिखाई देती थी। सानियल बुढ़िया चटाई का लहंगा या बूढ़ी मुँहे मुआ से लोग करे तमाशे। तो यह जब वो सुन लेती थी उनकी पत्नी तो उन्हें बुरा लगता था, क्योंकि वो अपने पुत्रों के अनुसार वो बदल गई थी इस प्रकार से।
अब वो हमेशा हमेशा से वो जो भी कार्य करते थे ना वाई डी पंत, वो हमेशा किसनदा के अनुसार दर चल रहे थे। जो भी किसनदा अपने अनुसार अपने मार्गदर्शन किसनदा जो बातों को प्रयोग करते थे वो सेम की सेम बातों का वो प्रयोग करते थे, उन्हीं का मार्गदर्शन चल रहे थे। अब हम थोड़ा सा किसनदा के बारे में बात कर लें, चर्चा कर लें, क्योंकि पूछा जा सकता है किसनदा थे वो कुंवारे थे, उन्होंने शादी करना जरूरी नहीं समझा। तो अब वो जैसे ही उनकी मृत्यु हुई थी तो उन्हें कोई भी रिश्तेदार कोई प्लॉट व्लॉट नहीं लिया था। उन्होंने सोचा क्या करना है इसका, ये तो कहते हैं ना कि गधा पच्चीस ही है, ये तो सभी को घसना पड़ता है। अब किसनदा वो जो यशोधर बाबूजी थे उन्होंने भी उनको सहारा नहीं दिया, वो इसलिए नहीं दिया क्योंकि उनके परिवार वालों को बुरा लगता था, क्योंकि वो जब दिल्ली आए थे, जब उन्होंने बाद में प्लॉट व्लॉट लिया था तो उसमें वो अकेले नहीं रहते थे वाई डी पंत, उनके साथ में दो भाई और रहते थे, ठीक है। इसलिए वो पूरा एक फैमिली, पूरा परिवार साथ में रहता था, मर्ज के यानी कि पूरा सामूहिक परिवार रहता था। एक बार क्या होता है, उनकी पत्नी उसकी सिस्टर का मतलब उनके जियाजी का भी उनका ख्याल आता है, तो वो वहाँ जाना चाहते हैं, लेकिन बड़ा बेटा कहता है कि मैं कोई पैसा नहीं दूंगा यदि आप बुआ के जा रहे हो तो। तो उन्हें उन्हें अच्छा भी नहीं लगा ऐसा उन्होंने कह दिया उसे, क्योंकि जब वो कहता है ना कि पिता माता पिता अपने पुत्रों को बड़ी अच्छे से शिक्षा देने के बावजूद उन्हें बड़ा मतलब अच्छी पढ़ाई करवा देते हैं, अच्छे पैसे कमा रहे होते हैं, उसके बाद भी ये बात जब वो कोई कह देता है पुत्र अपने पिता को तो पिता को बहुत बुरा लगता है। प्यारे बच्चों, ऐसा किसी से नहीं कहना है आप लोगों को, तो अपने आपके माता पिता से तो बिल्कुल भी नहीं कहना है, और सामने वाले इंसान जो बड़े हैं उनसे भी आपको नहीं कहना है। तो उम्मीद करता हूँ यह लंबी कहानी थोड़ा बहुत कुछ समझ में आ गई होगी। देखो प्यारे बच्चों, आपको थोड़ा बहुत तो समझना होगा, और साथ में ही जो मैंने ये कर रखा है ना पीले रंग में, ये तो आपको पढ़ना ही पढ़ना होगा, ठीक है। अब ध्यान रखना उनके जीजा जी का नाम क्या था, जनार्दन। जब जनार्दन शब्द सुनाई पड़ा तो उन्हें अपने जीजा जनार्दन जोशी की याद आई और परसों ही कार्ड आया कि उनकी तबीयत खराब है। यशोधर बाबू सोचने लगे कि जीजा जी का हाल पूछने अहमदाबाद ये जाना। पूछा जा सकता है कि उनके जीजा जी का नाम क्या था, उनके जीजा जी की तबीयत खराब थी तो उन्हें वो कहाँ जाना चाहते थे, अहमदाबाद। जब उनके पुत्र ने कहा था ये बात कि मैं कोई पैसा नहीं दूंगा, आप जाओ तो अपने हिसाब से जाना। कमाओ बेटे ने कह दिया कि आपको बुआ को भेजने के लिए पैसे मैं तो नहीं दूंगा। यशोधर बाबू को कहना पड़ा कि अभी तुम्हारे बब्बा की इतनी साख है कि सौ रुपये उधार ले सके। यशोधर जी का नारा, हमारा तो सैंप ही ऐसा देखा ठहरा, हमें तो यही परंपरा विरासत में मिली है। इस नारे से उनकी पत्नी बहुत चिढ़ती है। यानी कहने का तात्पर्य क्या है कि जब उनके जियाजी की तबीयत खराब हो रही थी, उन्होंने सोचा कि कहीं कुछ पैसे भेज दिया जाए, और वो अहमदाबाद जाना भी चाहते थे, लेकिन बड़ा बेटा कहता है कि मैं कोई पैसे वैसे नहीं दूंगा, यदि तुम किसी को देना, बुआ को देना चाहते हो तो। तो वो कहता है कि हमारा सैंप, किशनदा की आवाज़ में मार्गदर्शन भी था वो कि हमारा सैंप ऐसा ठहरा जो हमने देखा था। तो इस नारे से उसकी पत्नी बहुत ज़्यादा चिढ़ती थी, साथ में वो सानियल बुढ़िया चटाई का लहंगा, उस प्रकार से वो चिढ़ती ही रहती थी। तो प्यारे बच्चों, अब ये ध्यान रखना कब आए थे वो दिल्ली। यशोधर बाबू मैट्रिक पास करते ही वो दिल्ली आ गए थे और वो कुंवारे जो किशनदा थे उन्होंने उनके मेस में उन्हें नौकरी दे दी थी। और एक बात और ध्यान रखना, उनकी पत्नी कहते कि तुम पहले ऐसे नहीं थे शादी से पहले, तुम तो पहले दो दो सिनेमा भी देखते थे, गजल भी गाते थे और गजल सुनाते भी थे और सहगल के गाने भी सुनते रहते थे, लेकिन आजकल तुम ऐसा नहीं करते। वो कहते हैं कि भाई अब शादी हो चुकी है, उम्र दराज भी हो चुके हैं, ये सब इंसान भूल जाता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना। अब देखो उनकी आ, क्या कहते हैं, उनकी पत्नी के कारनामे देख लो, बुढ़िया है लेकिन फिर भी देखो क्या क्या शो कर रही है। यह बगैर वहां का ब्लाउज पहनना, यह रसोई से बाहर दाल भात खा लेना, ऊंची हील वाली सैंडल पहनना और ऐसे ही पचासों काम अपनी बेटी की सलाह पर शुरू कर दिए हैं। मुझे तो वे संभव इम्प्रॉपर ही मालूम होते हैं। संभव इम्प्रॉपर ध्यान रखना, अनिर्णय की स्थिति हमेशा उन्हें अच्छा नहीं लगा, हमेशा अनिर्णय की स्थिति, लेकिन फिर भी उन्होंने किसी से ऐसा नहीं कहा कि तुम ऐसा क्यों कहते हो, ऐसा क्यों पहनते हो। उन्हें एक विचार भी आता है कि मेरा बेटा सुबह उठे और कहे कि पिताजी आप दूध लाया करो तो मुझे अच्छा लगेगा, ये गाउन, ये सुबह का जो गाउन पहन के इंसान नहीं घूमता, तो इस प्रकार का कोई कपड़ा होता है तो वो पहन के जाया करो तो उनका अच्छा लगता है। लेकिन सब कुछ वही लाते हैं, सब्जी उब्जी, यानी कि बिरला मंदिर में जाना, वहाँ राम जी के भजन सुनना, तो ये सब उन्हें अच्छा भी लगता है। लेकिन वो अपने परिवार से भी थोड़ा खफा हो गए थे, क्योंकि वो जब भी वहाँ जाते थे, यानी साढ़े पाँच बजे वो ऑफिस से निकलते, साढ़े आठ बजे पहले नहीं पहुँचते थे, क्योंकि वो जाएंगे फिर भी वही बात होगी। कहते हैं ना, जिस घर में शांति नहीं होती ना, उसमें फिर जाने का मन भी नहीं करता है। घर एक होता है ना प्यारे बच्चों, एक मंदिर होता है, मंदिर की हमेशा पूजा करनी चाहिए और प्रत्येक मंदिर में शांति होनी चाहिए, प्यार होना चाहिए, तब तो मज़ा आता है घर जाने का। अब तुम्हें बाहर से पढ़ रहे हो तो अब घर जाते हो कितना मज़ा आता है, अच्छा लगता है ना। क्यों? अब माता पिता कमाते हैं, तुम्हें प्यार से खिलाते हैं, प्यार से तुम्हें रखते हैं, लेकिन जब वो ही बूढ़े हो जाते हैं और तुम कमाते हो, फिर तुम्हें बुरा क्यों लगता है भाई? नहीं लगना चाहिए ना। ये आपके लिए नहीं कह रहा हूं मैं, ये प्रत्येक आज की स्थिति ऐसी हो रही है। कहते हैं ना, हम दो हमारा एक, हमारा पूरा परिवार हो गया। पूरा परिवार कहाँ से हो गया अभी? माता पिता कहाँ हैं जिन्होंने तुम्हें जन्म दिया है, तुम्हें इतना बड़ा किया है, वो कहाँ है? तो यह भी स्थिति आप लोग इसे दे सकते हैं। दूसरी बात, लेखक ने कहा है कि हम इस कहानी को एक उस रूप में भी दे सकते हैं कि हमारा जो देश है किस कारण से विकास नहीं हो रहा है, किन किन तत्वों की कमी है, इसके उन उन तत्वों के रूप में भी हम इसे पढ़ सकते हैं। वही बात है, जब एक पूरा परिवार है, सब कुछ है, सब कुछ पढ़े लिखे हैं, लेकिन फिर भी कहते हैं ना कि इस परिवार में ऐसा कुछ शांति नहीं मिलती है, उसका विकास रुक जाता है। तो वही बात यहाँ है। ये जो एनिवर्सरी मनाते हैं ना, ये है यशोधर बाबू जी, बिल्कुल सीधे साधे इंसान, और ये उनकी पत्नी है, ये उनका बड़ा बेटा, ये उनकी बच्ची है। तो ये सब उन्हें समहाउ इम्प्रॉपर लगता है, ठीक है। ये आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, देख लीजिएगा इसे। मैंने कुछ जो बताने की कोशिश की है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। अब इसे पढ़ लेना आप लोग, जिससे आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। पहले तो आप जो मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं जो समझाया था उसे ध्यान रखना, क्या क्या समझना है आप लोगों को, बस इतना ध्यान रखना है कि स्टार्ट कहानी कहाँ से होती है। वाई डी पंत जी के ऑफिस से स्टार्ट होती है, जो अंतिम फाइल का लाल फीता बंद कर जैसे ही वो फाइल को रैक में रखते हैं तो अपनी कलाई में देखते हैं साढ़े पाँच बज रहे होते हैं, लेकिन सामने वाली दीवार में पाँच पच्चीस हो रहे होते हैं। वो कहते हैं कि ये घड़ी गलत है, मैं रोजाना सुबह शाम रेडियो से अपनी घड़ी को मिलान करता हूँ। लेकिन सीधे असिस्टेंट ग्रेड में आया हुआ चड्डा उन्हें समहाउ इम्प्रॉपर लगता है, अनिर्णय की स्थिति लगता है, लेकिन वो उससे मजाक करते हैं कि तुम्हारी जापानी चूनीदानी क्या हाल है। लेकिन जब वो हिसाब लगाते हैं कि मैंने हिसाब लगाता है कि आज तो सर जी की वाई डी पंत की पच्चीस शादी की सालगिरह सिल्वर वेडिंग है, फिर चड्डा मजाक करता है कि आज तो कुछ मिठाई सुठाई हो जाए, तो वो अपने पर्स से, क्योंकि दो सौ ढाई सौ रुपये वो हमेशा रखते थे वाई डी पंत अपने बटुए में, और खर्चा नगण्य था क्योंकि वो पैदल जाते थे गोल गोल मार्केट होते हुए। तो फिर चड्डा को वो दस रुपये देते हैं और वो अपने भगवान दास ऑफिस बॉय को बुलाते हैं और कहते हैं कि ये ले मिठाई ले आ, लेकिन वो कहते हैं दस रुपये से क्या होगा, दो रुपये दो नोट और दे दे दस के। तो फिर वह दस दस के निकाल के उन्हें दे देता है और कहता है तुम अपने आप पार्टी करिए, मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं जा रहा हूँ। फिर उन्हें किसनदा की याद आती है। किसनदा भी एक उनका एक लहजा था, मार्गदर्शन था जिससे प्राप्त हुआ था, क्योंकि मैट्रिक पास करने के बाद वो दिल्ली आ गए थे यशोधर बाबू जी, और यशोधर बाबू दिल्ली आए तो उन्हें किसनदा मैस में रख लेते हैं और उन्हें पचास रुपये उधार भी देते हैं कि अपने कपड़े सिलवा लो, अपने घर पर भी इन्हें पैसे को भेज देना। फिर उनके चार तीन पुत्र एक पुत्री होते हैं। बड़ा पुत्र था, एक विज्ञापन कंपनी में उन्हें एक नौकरी मिल जाती है पंद्रह सौ रुपये की, जो उन्हें समाव इम्प्रॉपर लगती है वाई डी पंत को। कहते हैं कि हमारे तो अब रिटायरमेंट के समय पंद्रह सौ रुपये नहीं हो रहे हैं, इनको इतना कुछ मिल रहा है, ये तो सब समाव इम्प्रॉपर है, अनिर्णय की स्थिति है। दूसरा बेटा है जो आईएएस की तैयारी कर रहा हो, तीसरा बेटा को स्कॉलरशिप प्राप्त करने के बाद अमेरिका चला जाता है। चौथी बेटी है प्रत्येक वर्ग को ठुकरा देती है और कहती है कि दोष देती रहती है कि मैं भी अमेरिका चले जाऊँ डॉक्टरी पढ़ाई करने के लिए। और जो पत्नी है उसकी, वो भी अब बच्चों की तरह जवान होती हुई जा रही है, बिना ब्लाउज बिना बा का ब्लाउज पहनता, ऊंची सैंडल पहनती है और बाहर नाश्ता वास्ता कर लेती है और केक उक भी काट लेती है और सब जैसा बच्चे कह रहे वैसा वो तैयार रहती है हमेशा, यानी जवान हो चुकी है। लेकिन जब यशोधर बाबू जी उन्हें कहते हैं सानियल बुढ़िया चटाई कलंग ऐसा कुछ वाक्य बोलते हैं तो उन्हें अच्छा नहीं लगता है। फिर वो उनके एक बार क्या होता है, जनार्दन शब्द याद आता है तो उनकी जिया जी को उनको याद आती है, उन्हें पता चला कि कल ही कार्ड आया तो उनकी तबीयत ज़्यादा खराब है। उन्होंने सोचा कि वो अपनी सिस्टर के पास कुछ पैसे भेज दिया जाए। तो बड़ा बेटा कहता है कि बुआ को देने के लिए मेरे पास एक पैसा भी नहीं है। तो वो कहता है कि मेरी औकात है, मेरी हैसियत है, सौ रुपये मैं किसी से मांगू तो मुझे मिल जाएंगे। लेकिन तब वो कहते हैं कि संदा के मार्गदर्शन से बातें सीखी हुई थी कि हमारा सैम्प तो ऐसा ही ठहरा। तब उनकी पत्नी को बहुत बुरा भी लगता है। तो प्यारे बच्चों, ये कुछ एक कहानी थी जिसको आप लोग पढ़ लेना।
और कोड यूज करेंगे आप वाई थ्री टू थ्री, ये आप लोग जैसे ही हमारे स्पोकन इंग्लिश का बैच ज्वाइन करते हैं तो आप लोग कोड यूज करते हैं ये, तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। और आपको पता है सीयूईटी की तैयारी कर रहे हो, ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हो तो सीयूईटी की सीधी सी बात तैयारी करोगे आप लोग। हमारे यूट्यूब चैनल है सी यू ई टी, ठीक है, अड्डा 247, तो आप वहां जा कर के भी आप लोग हमारे हमसे सी यू ई टी 2023 की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अब बच्चों के बहुत अच्छे परसेंटाइल प्राप्त हुए थे, हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंटाइल भी प्राप्त हुए थे बहुत सारे बच्चों को, ये भी ध्यान आपको रखना है, ठीक है। तो अब आपको पीडीएफ चाहिए, पीवाईक्यू चाहिए, ये सब आपको प्यारे बच्चों कहाँ से कहाँ से प्राप्त होगी? अड्डा 24/7 ऐप से प्राप्त होगी, जो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। जिन्होंने अभी तक ADDA247 App Download नहीं किया है वो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ सब फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्राप्त होता है, ठीक है। अच्छा लगा सेशन तो देख लेना और कमेंट करके अवश्य बताना कि समझ में आया या नहीं आया। तो प्यारे बच्चों अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू सो मच। लंबी कहानी है, थोड़ा अच्छे से पढ़ना इसे।